दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारा जो whatsapp है उस पर ना तो किसी का मैसेज आता है और ना ही किसी के पास जो है हम मैसेज सेंड करते हैं तो वो जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि कैसे जो है इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं और आखिर ये प्रॉब्लम आपके फ़ोन में होता ही क्यों है, आपके whatsapp में आता क्यों है ये प्रॉब्लम, मैं आपको यही बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, हम वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको मैं दो ऐसे ट्रिक बताऊंगा जिसकी मदद से जो है आप अपने whatsapp का ये मैसेज आने जाने का जो प्रॉब्लम आता है उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो दोनों स्टेप आपको वीडियो के लास्ट तक जो है समझ में आ जाएगा। तो चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं कि ये मैसेज जो है हमको जाता क्यों नहीं है, या कोई अगर हमको सेंड करता है, अपना दोस्त सेंड करता है तो हमको मैसेज हमारे whatsapp पे आता क्यों नहीं है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि whatsapp की तरफ से ऐसा किया जाता है कि आपका जो मैसेज है वो सेंड नहीं किया जाता है, मतलब कि whatsapp में कोई ना कोई गड़बड़ी है, तो जी नहीं, whatsapp के ऐप में ऐसा कोई गड़बड़ी नहीं होता है। एक्चुअली मैं आपको बता दूं, ये जो गड़बड़ी है ये आपके फ़ोन के कारण होता है। फ़ोन में उपस्थित नेटवर्क, जो आपका नेटवर्क इशू है उसी के कारण होता है। और साथ ही आप जो है फ़ोन में कुछ सेटिंग नहीं किए होंगे, इस कारण से भी ये प्रॉब्लम आपके whatsapp में आ सकता है। तो यहाँ पे दो तरीका मैं बताऊंगा, दोनों तरीका जो है वैलिड होगा और हंड्रेड परसेंट यहाँ पे काम करने वाला है। चलिए हम सबसे पहले तरीका का बात करते हैं। इसके लिए आपको अपने फ़ोन का जो सेटिंग है उस सेटिंग को ओपन करना है। यहाँ से हम सेटिंग ओपन कर लिए हैं। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको देखिए ऐप्स एंड नोटिफिकेशन का एक फंक्शन दिखेगा। अगर ये नहीं दिख रहा है तो आपको हो सकता है आप में मैनेज ऐप्स का ऑप्शन दिखे या ऐप्स रिगार्डिंग कोई भी एक इन्फॉर्मेशन होगा ऊपर में डिस्प्ले पे, तो वो आप जो है क्लिक करेंगे। यहाँ से हम इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपके फ़ोन में जो भी ऐप होगा वो सारा ऐप आ जाएगा। तो उसमें से आप जो है whatsapp सर्च करके उस whatsapp को जो है ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले जो है यहाँ पे परमिशन का जो ऑप्शन दिख रहा है, इस परमिशन में आके जो भी परमिशन बंद किए होंगे वो सारा जो है परमिशन जो है यहाँ से अलाउ कर देंगे। देखिए अगर अगर ऐसे आप बाय डिफ़ॉल्ट छोड़े होंगे तो आपका एस एम एस एम एस वाला भी यहाँ पे जो है देखिए वो बंद रहेगा। तो इसे सारे को जो है ऑन कर देना है, क्योंकि अगर आप वीडियो भी शेयर करेंगे या कोई ऑडियो शेयर करेंगे, फ़ोटो क्लिक करके शेयर करेंगे तो वो सब भी अगर नहीं शेयर होता है तो इसके लिए आपको ये सारा परमिशन सबसे पहले अलाउ करना है। इसके बाद एक बैक आना है, यहाँ से चलिए बैक आने के बाद आपको यहाँ पे देखिए डाटा यूजेज का एक ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आप डाटा यूजेज पे आ जाएंगे और देखिए यहाँ पे हो सकता है आपके फ़ोन में बैकग्राउंड जो डाटा है वो ऑफ हो, तो आपको इस बैकग्राउंड डाटा को ऑन कर लेना है और अनरजिस्ट्रेटेड डाटा जो है उसे भी आपको ऑन कर देना है। ये आपको जो है अपने whatsapp के सेटिंग में करना है, मतलब कि अपने फ़ोन के सेटिंग में आके। इसके बाद जो है एक बार अपने whatsapp को ऑन कीजिए, नेटवर्क ऑन करके अपना जो डाटा यहाँ से चलिए मैंने भी डाटा ऑफ करके रखा है, डाटा ऑन करके एक बार जो है अपने whatsapp को ऑन करके देखिए आपका मैसेज जा रहा है कि नहीं। अगर जा रहा है तो ठीक है, उसके बावजूद भी अगर नहीं जा रहा है तो अभी भी आपके फ़ोन में जो है नेटवर्क इशू है, मतलब कि आपका नेटवर्क प्रॉब्लम है। इससे आप क्लियर ये समझिएगा। तो उस नेटवर्क को कैसे सॉल्व करेंगे चलिए हम वो बताते हैं। इसके लिए हम जो है बैक आ जाएंगे सेटिंग वाले ऑप्शन पे।
और सेटिंग वाले पे आने के बाद नेटवर्क एंड इंटरनेट का एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आ जाइएगा। और उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नेटवर्क्स का, तो मोबाइल नेटवर्क में आ जाएंगे और जिस भी सिम कार्ड से जो है आप यहाँ पे नेट यूज कर रहे हैं उस सिम कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ से जो है एक बार जो है आप यहाँ पे फोर जी वोल्टी मोड जो है इससे ऑफ़ कर दीजिए और फिर से ऑन कीजिए और एक बार अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कीजिए, मतलब कि स्विच ऑफ करके ऑन कीजिए। आप उसके बाद जो है आप whatsapp को ऑन कीजिएगा, चलाइएगा डाटा ऑन करके, तो आपका मैसेज देखिए जाएगा और आएगा। इसके बावजूद अगर सारा चीज़ कर लेते हो उसके बावजूद भी अगर आपके फ़ोन में whatsapp का मैसेज नहीं जा रहा है तो हो सकता है कि आपका स्टोरेज पूरा फुल हो, तो पहले स्टोरेज खाली कीजिए। और इसके बावजूद भी नहीं जाता है तो आप समझ लीजिए आप जो सिम कार्ड यूज कर रहे हैं आपके एरिया में उसका नेटवर्क नहीं आता है। उस सिम कार्ड को छोड़ के वहाँ पे जो भी नेटवर्क आता है उस सिम कार्ड को यूज कीजिए, आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। तो ये था पूरा सोल्यूशन कि कैसे जो हम whatsapp पे किसी का मैसेज अगर नहीं आ रहा है या नहीं जा रहा है तो उसको हम सॉल्व कर सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।